बिसमिल्ला इर्रह्मान इर्रहिम असलाम अलेकम दोस्तों वेलकम टू माई यूटूब चैनल पूर प्लैनेट एंड ग्लुटें फ्री रेसिपीस कैसे हैं आप सब उमीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू गोबी की र दरी इसके लिए टूकिंग के लिए मैंने एक बटन ले लिया है जिसमें मैंने दो बड़े चमच आउल के अड़ कर लिये हैं अ आप अछिए को आप अधिया इसमें मैं एड करूंगी वैंटेबल स्पून चिंजर कार्लिक पेस्ट इसको यहां पें करेंगे तोड़ा सौत यहां पर दो दर्मयाने साइज के प्यास शॉप किये हुए उसका भी हम सौटे कर लेंगे इसके अदर में अब एड करूंगी तो दर्मयाने साइज के टमाटर चॉप किये हुए ग्रेंच चली जाएगी यहां पर तीन सी चार अदर एन द involves it के एंदर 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 आद कहां हिंगी अलडी पाउडर थी पाउड़ थी पाउडर कवड़ाऊचे ड मेंया हे दोड़ र्डिशनी यहां दोकर में पावडर यहां थी अल लीजहां देख़ेंगे थी यालीपाउडर को यहां एंदट्स्पोम्स में गरम मसाला पाउजर हाफ टिबल स्पून इन सब को हम अच्छी तरहां से भूल लेंगे मसाला बहुत अच्छी तरहां से भूनेंगे इसमें जाएगा वन टेबल स्पून वाइट विनिगर दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा अब इसमें एड करने जा रही हूँ गोबी जो कि मैंने कट कर ली थी अब इसको मैं इसमें एड कर दूंगी अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी एड कर दूंगी और इसको मैं कवर करकर रख दूंगी जब यह हाफ को खो जाएगी तो मैं फिर इसके अंदर पोटाइटो एड करूंगी इसके अदर मैंने वन टेबल स्पून मेती का भी एड कर दिया था यह हाफ को खो गई है अब मैं इसके अंदर दो से तीन कटे हुए तो आलू एड कर दूंगे इसको मैं कवर कर दूंगी इसमें पानी एड नहीं करना यह अपनी स्टीम में ही कुप हो जाएगा जी पान से चे मिनट के बाद इस आल्मूस्ट डण यह डान हो चुकी है आलू और गोबी दोनों सॉफ्ट हो गए हैं अब मैं फिर इसमें पुष्ट मित्थी एड करूंगी वान टेबल स्पून भरके दोस्तों आप इस तरह से इसका आलू गोबी का सालन रैडी करके आप इसको पराठों में इसकी फिलिंग कर सकते हैं बहुत ही तेस्टी और बहुत ही यमी पराठे बनते हैं इसके धनिया एड किया मैंने इस पे और डिशाट कर दिया है तो दोस्तों आप अपना रिखिएगा बहुत सा ख्याल रेसिपी को अपने घर में जूर ट्राइ करिएगा मुझे दें इजाज़त आला हापीस आला है आला है आला है झाल झाल